ये तस्वीर ये हकीकत ये दम तोड़ते उन दावों की तस्वीर है जिनके बलबूते प्रदेश सरकार दूसरे राज्यों के स्कूलों से यूपी के स्कूलों को बेहतर बताती है हाँ यूपी के कई स्कूला जैसे हैं जहां की चमदार छट के नीचे देश के सुनहरे भविश से तयार किये जाते हैं लेकिन ये स्कूल बलिया का है जहां देश के भविश से सोचाले साफ कर रहे हैं हर माबाप का सपना होता है कि उनका लाडला अच्छी शिक्षा और अच्छे गुर सीख कर जिंदगी में कामियाब बने तब ही तो तमाम परेशानियों के बावजूद बच्चों को स्कूल भेजा जाता है ताकि बहतर तालीम मिल सके लेकिन जब शिक्षा देने के बजाए स्कूलों में सोचाले साफ कराने की कला सिखाई जाने लगे तो आप ही अंदाजा लगाईए कि इन छात्रों का भविश कितना उज्जल होगा ये तस्वीर यूपी के बलिया जिले के नरही थाना छेतर के सुहाओ बलाक में बने पिपरा कला प्रात्मिक विद्याले का है जहां उज्जल भविश की आस लिए शिक्षा लेने आये छात्रों से सोचाले साफ कराया जा रहा है ये विद्याले के हेड्मास्टर साहब है जो अपने बच्चों पर रौब जाड़ते हुए आदेश दे रहे पताया जा रहा है कि सोचाले साफ करवाने पर आपत्ती जताने वाले अभिभावकों को भी हेड्मास्टर ने अपनी हेकड़ी दिखाई जानकारी के मुताबिक ये हेड्मास्टर साहब एक बार पहले भी सफाई के चक्कर में निलंबित हो चुके हैं जब इन्होंने स्कूल के बच्चों से नाली साफ करवाई थी वही 140 साफ करवाने का वीडियो वाइरल होने के बार एक बार फिर हेड मास्टर साहब निलंबित किये जा चुके हैं विरो रिपोर्ट आज की खबर